Jai hind एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? आई होप बढ़िया होंगे। आम, मेरा नाम Aditya है और आपको पता है कि हम लोग अपने एक और नए वीडियो में आ चुके हैं जिसमें हम लोग बात कर रहे होंगे अपने DISEASES. एक छोटा सा टॉपिक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए क्योंकि इसमें जो क्वेश्चन आते हैं बहुत सिंपल आ जाते हैं। तो बेसिक क्वेश्चन का एक चैप्टर है, तो हमने सोचा कि क्यों ना कर लिया जाए इसको। आगे आएगा अगर क्वेश्चन तो फ्री के चार नंबर मिल जाएंगे, है ना। हम लोगों के NDA में पास्ट ईयर में क्वेश्चन आए हुए हैं, इससे इंपॉर्टेंट उतना नहीं है जितना आप किसी और चैप्टर को वेटेज दोगे, बट हाँ ज़्यादा टाइम नहीं, पंद्रह से बीस मिनट लगेंगे, सीख लेते हैं, याद हो गया तो फिर माला माल हो जाएंगे, मतलब कि चार नंबर मिल जाएंगे ना, चार से आठ भी मिल जाते कभी कभी, है ना। चलो मूविंग अहेड, बीमारियों के बारे में सीखने वाले हैं बिना किसी रोक के, है ना। तो हम लोग इस वीडियो में कवर कर रहे होंगे कि बीमारी होती क्या सबसे पहले, उसके बाद देखते हैं कि उनको कैसे स्प्रेड होता है, एक दूसरे से कैसे स्प्रेड होता है, कैसे फैलता है, किसको अगर किसी को बुखार है तो दूसरे को कि, अ, कौन बुखार हो सकता है कि नहीं हो सकता है ना। बहुत सारी ऐसी बीमारी होती है जो ट्रांसफ़र नहीं होती है, जैसे कि टीबी है, ट्यूबरक्लोसिस, वो एक दूसरे से स्प्रेड नहीं होता है ऐसे जैसे बात करने से, बट फिर भी लोग कहते हैं कि टीबी है तो उसके पास ना जाओ, फलाना ढिमकाना, है ना। दूसरा है क्योर, उनका क्योर क्या हो सकता है, इलाज क्या हो सकता है, और तीसरा उनको बचाया क्या सकता, जा सकता है। इनके ऊपर मोस्टली अभी तक एक भी क्वेश्चन नहीं बना है NDA में ना किसी CDS में, तो हम लोग इनको ज़्यादा नहीं देख रहे होंगे। हम लोग देख रहे होंगे कैसे उनको स्प्रेड होता है और बीमारियों को कौन स्प्रेड करता है। सबसे पहले हम लोग सीखने वाले हैं डि-, बीमारी क्या होती है। तो disease causing organism are known as pathogen. जो डिजीज ब-, अ, देते हैं, जैसे कि मान लो हमसे किसी को और कोई एक बीमारी हो जाए तो हम एक पैथोजन की तरह बिहेव करेंगे। मान लो कोई एक एक्स नाम का लिविंग बीइंग है और इससे किसी को एक बीमारी हो रही है तो उसे हम लोग क्या बोल-, बोलेंगे, पैथोजन बोलेंगे। Various microorganisms responsible for the infectious disease like bacteria, virus, fungi, protozoa और worms. बहुत सारे ऐसे लिविंग बीइंग्स हैं, ऑर्गेनिज्म हैं जो कि DISEASES को स्प्रेड करते हैं, जैसे कि बैक्टीरिया हुआ, वायरस हुआ, फंजाई हुआ, प्रोटोजोआ हुआ और वर्म्स के बारे में हम लोग ज़्यादा अभी पढ़ने वाले हैं। The pathogens enter our body by various ways. जो पैथोजेंस होते हैं, जो बीमारियों को स्प्रेड करते हैं, वो हम लो-, हम लोगों की बॉडी में बहुत तरीके से घुस सकते हैं, जैसे कि, आम, एयर से चले गए, वाटर के द्वारा हम लोगों के भीतर हो गए, इनहेल कर लिया हम लोगों ने। आ, हम लोगों बहुत बार क्या होता है कि सेक्स के द्वारा भी हम लोगों की बॉडी में ये पैथोजेंस इंटर कर जाते हैं। ओके, और फिर क्या करते हैं, भीतर जाकर अपने आप को मल्टीप्लाई करते हैं। ये वायरस होता है, वायरस अंदर जाकर अपने ही बहुत सारी चीज़, अपने ही तरीके के बहुत सारे वायरस को मल्टीप्लाई करता है और फिर धीरे धीरे बॉडी, आ, फंक्शन करना बंद कर देती है। And disturb the normal metabolic activities, thus setting the major organ system. क्या होता है, फिर अपना अन-, भीतर जाता है और बहुत सारे जो नॉर्मल एक्टिविटीज़ थी उनको पूरी तरीके से एब्रप्ट कर देता है, बिल्कुल रोक देता है, और फिर धीरे धीरे क्या हो जाता है कि ऑर्गन फेलियर हो जाता है, या फिर बॉडी वर्क करना नहीं कर, करना रिस्पॉन्ड नहीं करना चाहती है, या फिर रिस्पॉन्ड करना बंद कर देती है, धीरे धीरे at the end of the day death हो जाती है। अच्छा, डिजीज़ हम लोगों ने पढ़ ली। अब डिजीज़ किस, अ, किस तरीके की होती है, उनके टाइप्स क्या होंगे। तो डिजीज़ को हम लोग दो तरीके से डिवाइड कर सकते हैं, पहला है एक्वायर्ड और दूसरा है कॉन्जेनाइटल। कॉन्जेनाइटल का मतलब होता है जो हम लोगों को बचपन से ही मिली, जैसे कि हाँ पेरेंट्स से मिलती होती है, जिसे हम लोग बोलते हैं इनहेरिटेंस, इनहेरिटेंस जो हम लोगों को साख में मिली है, ऐसे बोल सकते हैं। एक होता है एक्वायर्ड, तो एक्वायर्ड वो डिजीज़ होती है जो हम किसी और से लेते हैं। एक्वायर्ड के भी दो तरीके हो सकते हैं, पहला होता है कम्युनिकल सॉरी कम्युनिकेबल और दूसरी होती है नॉन कम्युनिकेबल। एक कम्युनिकेबल का मतलब जिसे हम आगे और स्प्रेड कर सकते हैं, इसका मतलब ये नहीं कि स्प्रेड करना, जिसको कोई पर्सन आगे स्प्रेड उससे भी आगे स्प्रेड हो सकती है वो बीमारी, और एक दूसरी हो सकती है कि जो उससे आगे स्प्रेड नहीं हो सकती है। कम्युनिकेबल में भी दो होती हैं, एक होता है कॉन्टेजियस, एक होता है नॉन कॉन्टेजियस। जैसे कॉन्टेजियस का मतलब डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आने पे बीमारी हो जाएगी, ये वायरस वाली होती है, वायरल वाली होती है जो कॉन्टेजियस होती हैं। जैसे कोविड नाइन्टीन था तो कोविड नाइन्टीन कॉन्टेजियस था, हम लोग डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आते थे हो जाती थी हम लोगों की। और एक होता है नॉन कॉन्टेजियस, नॉन कॉन्टेजियस का मतलब इनडायरेक्ट तरीके से भी हमारे पास वो आ सकती हैं, या फिर हम लोगों के अंदर बीमारी वो हो सकती है। आगे बढ़ते हैं, अभी तो हम, हमने आपको बताया था बैक्टीरियल, बैक्टीरिया, वायरस, ये कुछ पैथोजन्स हैं जिनसे हम लोगों को मेनली बीमारियां होती हैं, मेनली हम लोगों को बीमारियां होती हैं। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं बैक्टीरियल DISEASES। उनमें पहले है निमोनिया, पहले नंबर पे हम लोगों का है निमोनिया। फिर आ, जो निमोनिया हम लोगों का एक वायरस सॉरी बैक्टीरिया है, जिस कौन है, स्टेटो स्टेप्टोकोकस नाम का एक बैक्टीरिया होता है, उससे हम लोगों को क्या होता है, निमोनिया होती है। आपको याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं है, मतलब आ, इसमें आप लोग एलिमिनेशन भी कर सकते हो। हम लोग हम तो मेनली एलिमिनेशन करके निकाल लेते थे। कोलेरा हम लोगों का होता है विब्रियो कोलेराई नाम के बैक्टीरिया से। ट्यूबरक्लोसिस जो होता है वो हम लोगों को माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस नाम के एक बैक्टीरिया से होता है। टिटनेस हम लोगों को किससे होता है, क्लोस्ट्रीडियम टेटनाई नाम के एक बैक्टीरिया है, उल्टा ही नाम है। लेप्रोसी माइकोबैक्टीरियम से होता है, ये तो सभी पता ही होगा। फूड पॉइजनिंग हम लोगों को एक बैक्टीरिया होता है सेल्मो सेल्मोनेला, इससे फूड पॉइजनिंग होती है। अच्छा, इसी में एक आगे आएगा, एक मिनट, हमने शायद यहाँ पर लिख रखा हो, नहीं चलो नहीं लिख रखा है, अभी ये एक ऑप्शन में आएगा तो वहाँ पर हम आपको एक्सप्लेन कर देंगे। प्लेग एक जो हम लोग बीमारी हुई थी, ये प्लेग बहुत एक टाइम एक टाइम बहुत फैली थी, जो कि हम लोगों की एक बैक्टीरियल डिजीज़ है, जो शायद नाइन एट्टीन एट्टीज़ के टाइम पे ये हमें याद आ रहा। कानपुर में भी बहुत ज़्यादा ये स्प्रेड हुई थी जहाँ तक, हाँ इसी टाइम की बात है। यर्सिनिया पेस्टिस नाम के बैक्टीरिया से स्प्रेड होती है। और साइप्लिस जो बीमारी है वो हम लोगों के ट्रिपोनेमा नाम के बैक्टीरिया से स्प्रेड होती है। एक ये बैक्टीरियल।
डिजीज है। वैसे बैक्टीरियल के साथ साथ में एक ये एस टी डी कह सकते हैं हम लोग इसको, ये एस टी डी है। एस टी डी का मतलब होता है सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। हाँ, ओके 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 ओके, ठीक है, ओके, इसको आप पढ़ सकते हैं। फूड पॉइजनिंग हम लोगों के जब होता है वो किस तरीके से होता है वो हमने एक्स्ट्रा में डाल दिया होगा। बैक्टीरियम सेलमोना, सेलमोनेला टाइफाई, ये इंपॉर्टेंट है, ये हम लोगों को टाइफाइड करता है। सेलमोना टाइफाइड नाम के जो है वो हम लोगों को ये बैक्टीरिया टाइफाइड जो बुखार आता है उसके लिए कॉज है। और ये इसका इफेक्ट कहाँ होता है? लीवर में होता है, पैंक्रियाज में, नर्वस सिस्टम में, गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में और किडनी और हार्ट को भी ये इम्पैक्ट डालता है। कौन? हम लोगों का टाइफाइड नाम का जो बुखार होता है, सभी को मोस्टली जीवन में एक बार सभी को टाइफाइड होता है। और कहते हैं टाइफाइड के बाद में फिर आदमी काफ़ी समय तक ये टाइप एक मम्मी अक्सर कर एक बात कहती रहती कि जो नॉर्मल बुखार आते हैं उनमें आदमी उभर जाता है, मतलब उभर जाने का मतलब वो रिकवर कर लेता है, पर टाइफाइड में होता है कि वो महीनों तक रिकवर नहीं कर पाता। तो वो इसलिए क्योंकि ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है और बैक्टीरियल डिजीज़ क्या होता है कि बहुत लंबे समय तक चलता है। बैक्टीरियल डिजीजेज जो होती हैं वो बहुत लंबे समय तक चलती हैं। तो बैक्टीरियल डिजीज लंबे समय तक चलेंगे तो उसमें रिकवर करना भी बहुत लंबे समय तक टाइम लग जाता है। ओके, डायप्थेरिया जो होती है ये हम लोगों के कॉर्निया बैक्टीरिया डायप्थेरिया नाम के बैक्टीरिया से होता है। और इसमें क्या होता है कि लो फीवर आता है, ठीक, और नेजल कैविटी वगैरह हमको भी इम्पेक्ट कर डालता है डायप्थेरिया। अच्छा, यहाँ पर ये इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि जो हम लोग डीपीटी है, डीपीटी हम लोगों की एक वैक्सीन है जो कि यूज की जाती है डायप्थेरिया, वूपिंग कफ और टिटनेस के लिए। ओके, हम लोगों के इन तीन के लिए डीपीटी यूज की जाती है टिटनेस के लिए। अगले आते हैं, आगे हम लोगों का है वायरल DISEASES. वायरल DISEASES कौन कौन हो सकते हैं या फिर कौन कौन होते हैं? मेनली पोलियो सुना होगा, पोलियोमाइलिटिस। ओके, ये वायरस है जिससे ये डिजीज फैलती है और ये पोलियो क्या है, बीमारी है। मम्प, ये बीमारी अभी बहुत चली थी, अभी फिर से मम्प बहुत चली थी। पैरामाइक्सो है नहीं है, पैरामाइक्सो वायरस नाम जो होता है वो मम्स का, मम्स डिजीज नाम का कारण होता है। चिकन पॉक्स, चिकन पॉक्स को हम लोग अपने इधर पे कहते हैं ना माता आई है, वही चिकन पॉक्स। तो ये वेरियोला वायरस होता है। एक होता है वायरस वेरियोला, एक होता है वेरिसोला, वेरिसेला शायद होता है वेरियोला, और एक होता है वेरिसोला शायद नाम का होता है, मैं सही याद नहीं है जहाँ तक हम अगर गलत नहीं करें, वेरिसोला वायरस भी होता है, वेरियोला और वेरिसोला भी होता है। तो वो शायद स्मॉल चिकन बॉक्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। मीजल्स सभी ने पढ़ा है, मीजल्स जो होती है वो पैरामाइक्सो वायरस से ही होता है। मीजल्स और मम्प्स एक ही वायरस से होते हैं। एड्स सभी पता है, H I V, H I V का फुल फॉर्म क्या होता है अभी देखो हमने आगे लिख रखा होगा, वैसे हम बता दें, ह्यूमन immuno virus. Okay, आगे क्या है, द वायरस कॉजिंग डेंगू, जो डेंगू बुखार अभी वो, उम, चलते रहते हैं अक्सर का सीजन चेंज होता है तो डेंगू वायरल हो जाता है। तो वो क्या होता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं, ब्रेक बोन फीवर भी कहते हैं। इसमें हड्डी बहुत टूटती है, शरीर पूरा दर्द होता रहता है। ये एक आरएनए वायरस है। आरएनए वायरस का मतलब जिसकी भी, अ, वायरस के भी बहुत सारे तरीके, टाइप होते हैं। एक डीएनए वायरस होता है, एक आरएनए वायरस होता है। कोविड नाइन्टीन एक आरएनए वायरस था। ओके, याद रखना। ओके, ठीक है, ये याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं। Symptoms of the dengue include headache, muscles और जॉइंट पेन, ये भी कोई ज़रूरत नहीं, ये आपको पता होगा। हाँ, ये इंपॉर्टेंट है। जी- डेंगू में क्या होता है, प्लेटलेट जो होती है वो कम हो जाती हैं डेंगू में। मतलब डेंगू ना, वैसे हम लोग डेंगू बोलते हैं, वैसे इसे बोलते हैं डेंगी, मतलब कोई कोई डेंगी भी बोलता है, कोई कोई नहीं, प्रोनाउंसिएशन इसका डेंगी है, पर हम लोग जनरली लैंग्वेज में डेंगू बोल देते हैं। ओके, और जो हम लोगों की सोल्जर एंड प्लग फैमिली है, उस, हाँ, उसमें एक स्पेशल भैया है हम लोगों के, डेंगू भैया। भैया अगर आप देख रहे हैं तो Jai hind और गॉड ब्लेस यू। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। हाँ, डेंगू जो कर, क्या करता है, प्लेटलेट जो हम लोगों की किसमें होती है, प्लाज्मा में होती है, ब्लड में प्लाज्मा होता है, उसमें तीन चीज़ें होती हैं, एक होती है डब्ल्यू बी सी, आर बी सी और आर बी सी, डब्ल्यू बी सी और प्लेटलेट। इस इन प्लेटलेट को ये बिल्कुल डाउन कर देता है, बोर्ड नंबर कम कर देता है। ओके, नॉर्मल सभी को डेंगू हो चुका होता है। कंजक्टिवाइटिस, ये हमको हुई थी, हमको मतलब कि सिक्सटीन अप्रैल के पहले जो एग्जाम, सिक्सटीन अप्रैल को जो एग्जाम हुआ था उस वाले अप्रैल में ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में, उस टाइम जब हम देने गए तो हम कंजक्टिवाइटिस के शिकार हो चुके थे। ओके, एट थर्टीन या फोर्टीन को हम लोग को ये इफेक्ट किया था। इसमें क्या होती है, आँखें पी-, अ, लाल टाइप के हो जाती हैं, गुलाबी टाइप के हल्के हल्के हो जाती हैं, लाल हो जाती हैं, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, हम्म, पता यार, आँख आना बोलते हैं, आँख आना है ना, मद्रास आइस भी बोलते हैं इसे। ओ ठीक है, ठीक है। ये आँख का जो हिस्सा कंजक्टिवा है वो उसका स्वेल आउट हो जाता है, बाहर थोड़ा सा निकल आता है उसका सरफेस। ओके, और ये एक वायरस है, एडेनो वायरस, एडेनो वायरस की वजह से होता है। It can also caused by the bacterial infection, bacterial infection से भी ये हो सकता है, मतलब बैक्टीरिया भी इसको कॉज कर सकता है। ऐसा मेनली नहीं है कि ये सिर्फ एक एडेनो वायरस की वजह से ही होगा, बैक्टीरियल डिजीज़ भी हो सकती है। बैक्टीरियल डिजीज़ में हमने हम्म, मतलब आपको बैक्टीरियल डिजीज़ के लिए उसमें क्या होता है, एक हिस्सा ऐसे बाहर छोटा सा निकल के आ जाता है, तो वो बैक्टीरियल होता है, क्योंकि उसको जाने में बहुत टाइम लगता है। ओके, रेबीज़, ऑल्दो हमें सबको पता है कि रेबीज़ जो होता है वो डॉग बाइट से होता है। Ninety percent of the human rabies cause by the dog bite, है ना। बट जो रेबिड बाइट्स होते हैं वो भी इस डिजीज़ को कॉज करते हैं, मतलब कि उनके काटने से भी ये हो सकता है। हेपेटाइटिस, ये तो इंपॉर्टेंट है। हेपेटाइटिस जो होता है, हेपेटाइटिस वायरस की वजह से होता है। और ये क्या, इसमें क्या हो जाता है कि हम लोग लीवर है वो स्वेलअप हो जाता है, इन्फ्लेट हो जाता है थोड़ा सा, ओके, मतलब कि स्वेलअप के साथ साथ में थोड़ा सा उसमें दिक्कतें हो जाती हैं, लीवर को इन्फेक्ट करता है, ओके। इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा को हम लोग जिसे फ्लू भी बोलते हैं, इन्फ्लुएंजा को ही हम लोग फ्लू बोलते हैं। वो एक आरएनए वायरस होता है, उसकी वजह से कॉज होता है, जो कि ऑर्थोमाइक्सो विरिडे नाम का एक वायरस है, उसकी वजह से होता है। चीज़ें याद करने वाली हैं और उसमें हम कुछ हेल्प नहीं कर सकते आपकी। मीजल्स, जिसे हम लोग रुबेला वायरस भी बोलते हैं, ओके, मीजल जिसे हम लोग रुबेला भी बोलते हैं, ये देखो मीजल्स आया, वो हम लोगों का किस, किससे होता है, पैरामाइक्सो वायरस से होता है। और ये हम लोगों को जो मीजल्स होता है, इसमें क्या हो जाता है कि ये बच-, वैसे मम्स और मीजल जो होता है मेनली बच्चों को दिक्कत देता है। छोटे बच्चे जो होते हैं ना, उनकी सांस फूलने वाला, वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में और रेस्पिरेटरी जो सिस्टम है उसको थोड़ा इफेक्ट ज़्यादा करता है। मम्प अभी बताया था, mump virus, painful swelling in saliva gland. Salivary gland का मतलब क्या होता है, देखो जो सलाइवा रिलीज करते हैं उसको सलाइवरी ग्लैंड कहते हैं, नॉर्मल सी बात, ठीक है। अच्छा, एड्स क्या होता है, एक्वायर्ड इम्यूनो, एड्स अभी बीमारी डिस्कशन कर रहे थे। एड्स क्या होता है, एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम होता है, इसका फुल फॉर्म याद कर सकते हो। ये हम लोगों की बॉडी का इम्यून सिस्टम को थोड़ा सा डिक्रीज कर देता है, जिसका नाम ही है इम्यूनो डिफिशियंसी, मतलब कि हम लोगों की जो इम्यून सिस्टम है उसको थोड़ा सा वीकन करता है। हम सेक्सुअल कॉन्टैक्ट की वजह से ये transfusion of blood infected by the AIDS virus या फिर infected needles, child get disease from the mother milk. ये ट्रांसफ़र कैसे होता है, देखो सेक्स, सेक्सुअल ट्रांसमिशन भी हो सकता है इसमें। अगर हम लोग ब्लड का एक्सचेंज करते हैं, जिस मान लो सामने वाले का ब्लड हमारे पास आ गया, उसके उसमें एड्स का वायरस था तो हम लोगों के इन्फेक्ट हो जाएगा। नीडल्स जो होती हैं जिसमें ब्लड लगा हो, ऐसा इन्फेक्टेड ब्लड हो और वो नीडल हम हमारे ऊपर यूज हो गई या फिर किसी के ऊपर भी यूज हो गई रैंडम के, तो उसको भी एड्स हो सकता है। और ये क्या हो, जो चाइल्ड होते हैं उनको मदर मिल्क से भी ये एड्स की बीमारी हो सकती है। अगला आता है प्रोटोजोआ और वर्म्स। प्रोटोजोआ और वर्म से भी होने वाली बीमारी, तो सबसे पहला मलेरिया है। मलेरिया किससे होता है, प्लाज्मोडियम से होता है। और ये वेक्टर जो है, वेक्टर का मतलब होता है, वेक्टर का मतलब होता है जो बीमारी को इधर से उधर ट्रांसफ़र करे, जो ट्रांसफ़र करे डिजीज़ को, है ना, एक जगह दूसरी जगह पर, उन्हें कहते हैं वेक्टर। जैसे कि बहुत सारे ऐसे चीज़ें होती हैं, मान लो हम ही हैं, हमने मान लो यहाँ पर टच किया और हमारे हाथ में कोई वायरस आ गया और हम जाकर यहाँ पर ट्रांसफर उसको रख दिए और सामने वाले बंदे ने उसे टच कर लिया, तो हम इसके लिए एक तरीके वेक्टर बन गए।
ओके, चलिए, insect can transmit disease to immune humans are referred as the vectors. जो इंसेक्ट है या फिर मेनली लिविंग बींग्स हैं जो, वो अगर ह्यूमंस को कोई बीमारी ट्रांसमिट कर दें, उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं, वेक्टर्स बोलते हैं। जैसे कि एनोफिल्स जो होता है वो बैक्टीरिया होता है मलेरिया के लिए, क्यूलेक्स जो है वो फाइलेरिया के होता है, और एडीज मच्छर जो होता है वो डेंगू के लिए, डेंगू के लिए मेनली रिस्पॉन्सिबल होता है। एडीज जो मच्छर है ये एक मॉस्किटो है। ओके, बहुत सारे क्वेश्चन में आ चुका है। और सैंड फ्लाई जो है वो कालाजार को ट्रांसमिट करने में हेल्प करता है। ओके, चलो अभी कालाजार की बात की तो कालाजार को ही बात कर ले तो कालाजार जो है वो डमडम फीवर भी इसे बोलते हैं ना, हाँ भाई है तो है। ये एक प्रोटोजोआ, उम, की वजह से होता है और ये प्रोटोजोआ का नाम है लेशमानिया, इसी वजह से इसको लेशमानियासिस भी बोलते हैं, कभी कभी कालाजार को भी लेशमानियासिस भी बोलते हैं। अभी आपको बताया था कि ये जो सैंड फ्लाई के काटने से हो जाता है, है ना, और इसको कहीं, हम्म, हम्म, एक मिनट, हाँ जी ठीक है, एंड ओके ठीक है, ये आपको याद करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको हम काट देते हैं, चाहो तो याद कर सकते हो बट कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, स्लीपिंग सिकनेस बहुत सिंपल है, ये ट्रिप्नोसोमा की वजह से होता है या फिर जिसे हम लोग बोलते हैं फ्लैगलेट भी बोलते हैं। ओके, मेनली आपको यहाँ पर आंसर ये दिखेगा ट्रिप्नोसोमा, ट्रिप्नोसोमा की वजह से, ट्रिप्नोसोमा एक प्रोटोजोआ है, इसकी वजह से क्या होता है स्लीपिंग सिकनेस भी होता है, और इसी को हम लोग बोलते हैं, ये हम लोगों का जो ट्रांसमिट होता है वो क्या होता है, जो सेसे फ्लाई है, सेसे फ्लाई एक मच-, मक-, मक्खी होती है, उसकी वजह से जो वो ब्लड को स-, सक करती है, उसकी वजह से हम लोगों में ये हो सकता है। हाँ, एस्कारियासिस भी कॉमन वॉर्म से होता है और कॉज बाय द सिंपल है। देखो यार, उम, ये- अब ये बीमारी पूछेगा तो उसमें तो उसका नाम ही आ रहा है ना, नॉर्मल बता सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फंजाई से तीन चीज़ें होती हैं, तीन मेनली प्रॉब्लम होती है, एक रिंग वॉर्म जिसे नहीं सफ़ेद सफ़ेद कैसे के धब्बे स्किन पर जाते हैं, और एक होता है फूड पॉइजनिंग, ओके एस्परगिलस बोलते हैं उसे, और एथलीट फुट्स, वो जो पैरों के नीचे तलवे में ऐसे सब जो दिक्कत आती है ना, उसे हम लोग बोलते हैं एथलीट फुट। चलिए हम्म, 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 हाँ इसको पढ़ लेते थोड़ा, ये इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट ऐसे कि जो कॉन्टेजियस डिजीज है वो कौन कौन है, small pox, ringworm, chicken pox, influenza और मीजल्स और लेप्रोसिन जो है ये थोड़ी सी ज़्यादा कॉन्टेजियस है, मतलब ये अगर किसी को है चेचक वगैरह आदमी वाले आदमी को देखो दूर रखा जाता है ना, जिसको चेचक हो जाते हैं, इसीलिए क्योंकि ये कॉन्टेजियस है थोड़ी ज़्यादा, चिकन पॉक्स जिसे हो जाता है, small pox, chicken pox, influenza जिसे हो जाता है, जिसे फ्लू बोलते हैं, है ना।
उसे भी थोड़ा दूर रखा जाता है। नॉन कॉन्टेजियस कौन कौन है, जैसे कॉलरा, टिटनेस, टिटनाइसिस, वैसे टिटनेस भी होता है इसमें, एस्कैरियासिस, टाइफाइड, ये तो ये भाई ये बैक्टीरियल डिजीज है, ये ज़्यादा वैसे नहीं फैलेंगे। और हम्म, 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 ठीक है, प्लेग, एड्स, मलेरिया और हेपेटाइटिस एक दूसरे से ट्रांसमिट हो सकती हैं, बट इसमें क्या चाहिए, एक वेक्टर की ज़रूरत पड़ेगी, मतलब कोई मच्छर, कोई ऐसी चीज़ जिससे कि ये बीमारी तुम्हारे ब्लड, तुम्हारे अंदर की चीज़ को कोई प्लाज्मा वगैरह निकाल के दूसरे के इसमें इंसेक्ट कर दे, तो फिर क्या हो सकता है कि हाँ आपको बीमारी हो जाए। इतना ज़्यादा डीप में जाने की ज़रूरत नहीं, हम लोग कुछ और चीज़ें पढ़ लेते हैं, जैसे कि गिगेंटिज्म। गिगेंटिज्म क्या होता है, कहते हैं ना कि खली है जो हम लोग ग्रेट खली है, वो इस बीमारी से, इस बीमारी से कहो या फिर कहो जो भी कहो आप, उससे उनको थोड़ा सा हमें, हमने कहीं रीड किया था, वो उनको ये बीमारी है। वो क्या है कि पिट्यूटरी ग्लैंड जो है, ये हम लोगों की ग्रोथ ग्लैंड भी कहते हैं हम लोग, जिसे ये ग्रोथ हार्मोन को रिलीज करती हैं और इसे हम लोग मास्टर ऑफ द ग्लैंड भी बोलते हैं। तो इसकी जो एक्सेसिव ग्रोथ, इसकी वजह जो एक्सेसिव एक्टिविटी की वजह से एक्सेसिव ग्रोथ हो जाती है, उसी को बोलते हैं गिगेंटिज्म। गोइट्री सभी पता है, गोइट्री आयोडीन की कमी की वजह से होता है ना, ठीक है। अनीमिया खून की कमी की वजह से होता है, तो नंबर ऑफ आरबीसी जो कम हो जाती है नॉर्मल क्वांटिटी, तो हम लोग कहते हैं कि अनीमिया हो गया। अनीमिया की वजह से हाइपोक्सिया हो सकता है, लैक ऑफ ऑक्सीजन जिसे बोलते हैं, ओके। और इसकी वजह से कहते हैं खून की कमी हो गई इसलिए डेथ भी हो गई, तो बहुत ज़्यादा ऐसे चांसेस हो जाते हैं कि डेथ की भी नौबत आ जाती है। एंटीबायोटिक के बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं। तो एंटीबायोटिक जो होती है वो केमिकल सब्सटेंस है, एक सर्टेन माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल करने के लिए या फिर उसकी ग्रोथ या फिर और भी चीज़ें रोकने के लिए यूज किया जाता है। पेनिसिलिन जो थी वो पहली एंटीबायोटिक थी जिसको हम लोग अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने बनाया था। ये इनहिबिट करता है सेल वॉल बनाने से, सेल वॉल बनाने को रोकता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बनाने से रोकता है, और भी एक्टिविटी को जो बैक्टीरिया है उसकी बैक्टीरिया को रोकता है। अच्छा, यहाँ पर एक प्लस पॉइंट ये है कि ये वायरस के ऊपर काम नहीं करता है, वायरस के ऊपर काम नहीं करता, वायरल डिजीज़ के ऊपर काम नहीं करता है ये। क्यों? क्योंकि देखो वायरल के पास, वायरस के पास तो कोई सेल वॉल, वायरस के पास सेल वॉल होती नहीं। वायरस के पास क्या होती है, एक प्रोटीन, प्रोटीन से बनी हुई एक कवरिंग होती है, प्रोटीन कवरिंग होती है। अब प्रोटीन कवरिंग के ऊपर तो ये काम करेगा नहीं एंटीबायोटिक, इसीलिए क्या होता है कि वायरस के लिए, वायरस के लिए क्या बनाई जाती है, आ, वैक्सीन, वैक्सीन बनाई जाती है, जो भी जैसे कोविड नाइन्टीन, कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन बनाई गई, वरना कोई भी अगर कोई और बीमारी होती तो हम उसको सही कर लेते एंटीबायोटिक देकर। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन पे आ जाते हैं, रिपीटेड क्वेश्चन कुछ हम लोग कर लेते हैं, प्योर क्वेश्चन। जो साइफिलिस अभी बताया था कैसी एक बीमारी थी, हम लोगों ने ऊपर पढ़ा था, बैक्टीरियल थी, है ना। ये देखो साइफिलिस कहाँ गया, हम्म, ये रहा।
हम्म, ये देखो साइफिलिस टिपो, टिपोनेमा नाम के बैक्टीरिया से होता है। ओके, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों का है, which one of the following is caused by bacteria. Bacteria से कौन कौन क्या होता है? तो चिकन पॉक्स तो होगा नहीं, है ना, वेरियोला, पोलियो मिथिला माइलिटिस, ये तो पोलियो वायरस है, ये तो खुद ही वायरस है, पोलियो बीमारी करता है। इन्फ्लुएंजा नहीं, ये भी फ्लू था। टीबी, टीबी हम लोगों का, हम लोगों का एक बैक्टीरियल डिजीज था। देखो हमने ये बताया था, कहाँ गया, एक मिनट, एक मिनट, हमने बताया नहीं क्या? हाँ ये रहा ट्यूबरक्लोसिस, हम भी कहीं बताया कैसे नहीं। माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस किसे, ये हम लोगों का होता है, कौन? बैक्टीरियल डिजीज है एक, तो सिंपल, इतना भी कोई कठिन तो ना होता। अगला क्या है, deficiency of vitamin C. Vitamin C की वजह से क्या बीमारी होती है? तो हम कुछ विटामिन के नाम मेनली लिख देते हैं जिसकी वजह से जो मेनली डिजीज या फिर डिफिशियंसी की वजह से डिजीज हो जाती है। तो विटामिन ए से क्या हो जाता है, हम लोगों की रेटिना में दिक्कत आ जाता है, मतलब कि हम लोगों जो आई विजन है वो कमज़ोर हो जाता है, आई विजन को कमज़ोर हो जाता है थोड़ा। विटामिन सी की जो है उसकी वजह से स्कर्वी हो जाता है, तो आंसर स्कर्वी हो जाएगा। विटामिन डी से क्या होता है, रिकेट, विटामिन डी से हो जाता है रिकेट्स की कमी। रेबीज तो कुत्ते काटने से होता है, मतलब डॉग बाइट से होता है, हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस वायरस से होता है। Which one of the statement regarding the virus is not true? Virus के बारे में बात कौन सही नहीं। Virus needs living cell to reproduce, बिल्कुल सही बात है, तो ये गलत हो जाए, क्यों? क्योंकि ये बात बिल्कुल सही है। वायरस जो है किसी अपने लिविंग सेल जो है, वायरस जो है वो एक नॉन लिविंग है, नॉन लिविंग है अनटिल अनलेस ये कहाँ पे ना हो, नॉन लिविंग है अनटिल अनलेस ये किसी पैरासाइट के अंदर ना हो। जब तक ये पैरासाइट के अंदर नहीं है, तो अगर पैरासाइट के अंदर चला गया, मतलब इसको एक होस्ट मिल गया, जिसे हम लोग होस्ट बोलते हैं, होस्ट मिल गया तो ये लिविंग बीइंग हो जाएगा और फिर अप, अपना खाना बनाना शुरू कर देगा, मतलब खाना बनाने का मतलब होस्ट का ही चीज़ें यूज करेगा। ऑल वायरस आर पैरासाइट्स, बिल्कुल सही बात है, मतलब ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। Virus can synthesize their food through photosynthesis, अरे भाई फोटोसिंथेसिस के लिए वो कहाँ से बना पाएंगे, क्लोरोफिल उनके पास है नहीं है, और अगर बना ही सकते तो नॉन लिविंग कैसे कहलाते बाहर। Virus are similar to chemical substance outside the host, बिल्कुल सही बात है, ये केमिकल सब्सटेंस के बराबर ही होते हैं और कुछ नहीं होते, ठीक है। हाँ अगर भीतर पहुंच गए, मतलब होस्ट के अंदर हो गए, होस्ट का मतलब जैसे हम लोगों के अंदर ही लिविंग बीइंग के अंदर पहुंच गए, तो फिर ये लिविंग बीइंग की तरह बिहेव करते हैं, क्योंकि इनको कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई होने के लिए मिल गया। अब अगला क्या है, which one of the following is a bacterium. Bacteria कौन है? तो भाई वेरिसेला होगा नहीं, ट्रिप्नोसोमा बैक्टीरिया था, प्रोटोजोआ था, सॉरी, स्लीपिंग सिकनेस करता था। सेलमोना टाइफाई, बिल्कुल सही बात है, ये टाइफाइड को बनाता था, मतलब टाइफाइड बुखार को कॉज करता है। प्लाज्मोडियम, ये तो नाम ही इसमें अलग है। अगला।
Which one of the following statement about the effect of antibiotic on virus? Virus के ऊपर क्या सही है? तो virus are non living entity but it can interact with antibiotic. नहीं, गलत बात। एंटीबायोटिक से कोई इसका रिलेशन हो ही नहीं सकता है, क्योंकि इसके पास सेल वॉल तो होती नहीं है। अब सेल वॉल होगी नहीं तो इस, ये एंटीबायोटिक से कैसे लड़ाई करेगा या फिर कोई भी बात क्यों करेगा। Taking antibiotics cures viral infection, नहीं भाई, एंटीबायोटिक से अगर वायरल इन्फेक्शन बच जाता तो आज हम लोग कोविड नाइन्टीन के शिकार इतने ज़्यादा नहीं होते और हम लोगों की जो, उम, दुनिया में इतना सारा मतलब दिक्कतें नहीं आती, है ना। बहुत सारी दिक्कतें आ गई कोविड नाइन्टीन की वजह से। Viruses do not possess metabolic pathways, बिल्कुल सही, on which antibiotic can function, बिल्कुल सही बात यह है। क्या है कि वायरस के पास में कोई मेटाबॉलिक एक्टिविटी नहीं होती है, मतलब सेल वॉल नहीं होता, वो लिविंग बीइंग नहीं होता, वो कोई ऐसा, आ, उसके पास माइटोकॉन्ड्रिया राइबोसोम तो है नहीं जिसके ऊपर एंटीबायोटिक काम करे जाकर उस पूरी लिविंग बीइंग की सेल को डिस्ट्रॉय कर दे, न्यूक्लियस को डिस्ट्रॉय कर दे और वो काम बंद कर, काम करना बंद कर दे। पर हाँ, बैक्टीरिया सेम ऐसे काम करता है, उसके पास पाथवेज होते काम करने के लिए। Okay, virus are resistant to antibiotic, गलत बात। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which one of the following is a caused by the bacterial pathogen? Bacteria से कौन होता है? तो एड्स नहीं, एड्स तो हम लोगों ने पढ़ा था। डेंगू नहीं, ये तो डेंगू नहीं होता। कोविड नाइन्टीन भी नहीं, ये तो वायरस ही है। टाइफाइड अभी ऊपर पढ़ा था, देखो टाइफाइड, सैल्मोना टाइफाइड, ये देखो। तो बैक्टीरिया के ऊपर क्वेश्चन आते रहे हैं। DPT is a vaccine for, अभी देखो ये क्वेश्चन हम लोगों का, उम, उसमें है ट्वेंटी फिफ्टीन में CDS में पूछा शायद। ओके, तो ये क्वेश्चन CDS का ही है। अब CDS के ही दो तीन क्वेश्चन हमने उठा लिए हैं जितने भी आए थे। तो डायप्थीरिया, वूपिंग कफ और टेटनस, हाँ यही हम लोगों को चाहिए। डायरिया का कोई जिक्र ही नहीं है, है ना। डायप्थीरिया, वूपिंग कफ और टाइफाइड, टाइफाइड नहीं, टाइफाइड नहीं, टाइफाइड नहीं। ओके, वैक्सीन किसके लिए बनेगी? वायरल के लिए। टाइफाइड तो हम लोगों का बैक्टीरियल होता है ना, तो इसके लिए एंटीबायोटिक बन जाएगी। अगला क्या है, ये CDS ट्वेंटी थर्टीन में पूछा था, क्या है क्वेश्चन? दे आर, एंटीबायोटिक के बारे में बात की है। They are use to destroy the disease causing bacteria, बिल्कुल सही बात है। They can be applied to the skin, slow, swallowed and और नहीं और injected to fight micro organism inside the body, हाँ बिल्कुल सही बात है। ओके, हाँ उनको कैसे भी खा सकते हो, स्किन में ले सकते हो, एंटीबायोटिक है, कोई इतना बड़ा वो तो है नहीं, है ना। ओके, जैसे अभी देखो, उम, वैक्सीन है, उसको क्या है इंजेक्शन से भी देते हैं, अब नेजल स्प्रे भी आ गया है, तो कोई बड़ी बात नहीं है। They are effective against disease causing virus, बिल्कुल गलत बात है, तो थर्ड ऑप्शन तो गलत हो गया, तो थर्ड ऑप्शन इसमें है तो ये ऑप्शन ही गलत हो गया। The first antibiotic to be discovered, नहीं ये भी गलत है, फर्स्ट एंटीबायोटिक थी पेनिसिलिन।
कौन सी थी? पेनिसिलिन। तो क्या हो जाएगी? थ्री एंड फोर्थ गलत, वन एंड टू सही, तो ऑप्शन ए सही है हम लोगों का। अगला आया था 2015 में क्वेश्चन, CDS 2015 में आया था। क्या है? Which one of the following disease in human can spread through air? Air से कौन सा स्प्रेड हो सकता है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है। तो टीबी होगा नहीं, क्योंकि ये हम लोगों का क्या होता है, वायरस से होता है, है ना। गोइट्रे भी नहीं होगा, आयोडीन की कमी से होता है। अब हवा में आयोडीन की कमी तो हो नहीं जाएगी। ओके, अच्छा, एच आई वी एड्स ये हम लोग हमने बता ही दिया था। या फिर सेक्सुअल डिजीज जो है, सेक्सुअल ट्रांसमिटेड है, ब्लड से ट्रांसमिटेड है, या फिर आपको कि मदर मिल्क से डिजीज ये हो सकता है, या फिर आपको नीडल वगैरह से हो सकता है। हाँ, डेंगू हो सकता है हम लोगों का एयर से ट्रांसमिट, क्योंकि ये एक वायरल वाला है। Measles is a disease caused by, measles किससे होता था हम लोगों को? वायरस से, है ना। मम्स, मीजल्स, मीजल्स वायरस से होता था। ओके, 2016 में पूछा ये भी, inhibit synthesis of cell wall, अभी बता रहे होती है सेल वॉल को नहीं बनाने देते, प्रोटीन तो होगा नहीं, डीएनए आरएनए की बात तो वायरस में ही होती है, तीनों चीज़ें, बाकी सब वायरस के बारे में। Most antibiotic target bacterial parasites interfering with the various factor of the growth और मेटाबॉलिज्म सच एज। अच्छा, जो एंटीबायोटिक है वो इंटरफेयर करते हैं किसमें, तो किस चीज़ को नहीं बढ़ने देते? सिंथेसाइज ऑफ सेल वॉल, हाँ सेल वॉल को नहीं बढ़ने देते। प्रोटीन सिंथेसिस, हाँ इसको भी नहीं बढ़ने देते, ठीक है। Okay, and synthesize of nuclear membrane, ठीक है, इसकी बात भी सही है कि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को भी काम, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन को भी वर्क नहीं करने देता, मतलब कि उसके ग्रोथ को रोक देता है। एंड माइटोकॉन्ड्रिया फंक्शन नहीं, माइटोकॉन्ड्रिया की कोई जिक्र नहीं होता है इसके बारे में, तो माइटोकॉन्ड्रिया वाला गलत हो जाएगा। तो ऑप्शन हम लोगों का वन टू एंड थ्री हो जाएगा सही। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है dengue virus is known to cause low platelet count in blood patient by. Okay, ये जो ब्लड काउंट को क्या कर देता, कम कैसे करता है? ओके, तो interfering in the process of the platelet production in the bone marrow, हाँ बिल्कुल सही बात है कि बोन मेरो में जो प्लेटलेट बन रही होती हैं उनको ये इंटरफेयर करता है, मतलब वहाँ पर जाकर प्लेटलेट को बनने से ही रोकता है। ओके, इन इन्फेक्टिंग इंडोथेलियल सेल्स, हाँ ये भी सही है, आपको नहीं पता होगा बट ये ऑप्शन सही है। इंडो, जो इंडोथेलियल सेल्स है उनको भी इन्फेक्ट करता है। बाइंडिंग प्लेटलेट, हाँ प्लेटलेट की बाइंडिंग को भी ये इन्फेक्ट करता है। एक्युमुलेटिंग प्लेटलेट इन इंटेस्टाइन, अरे भाई इंटेस्टाइन में क्यों ये प्लेटलेट को जमा करेगा, वो, वो तो बनने से रोकेगा ना। तो ऑप्शन नंबर चार गलत हो जाएगा, तो one and two, one two and three सही हो जाएगा। ओके, दैट्स ऑल, आज का सेशन हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। एंड आई होप कि आपने चीज़ें बहुत सारी सीखी होंगी। और अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें। बहुत सारे लोग सब्सक्राइब नहीं करते हैं, अराउंड सेवेंटी परसेंट लोग हैं वीडियो देख लेंगे पर सब्सक्राइब नहीं करेंगे। आई डोंट नो कि क्या रीज़न है, कोई रीज़न है आप नीचे अपना जो भी कंसर्न है उसको आप नीचे डिस्क्राइब कर सकते हो। ओके, और ये पीडीएफ हम NDA ki journey नाम के टेलीग्राम चैनल पे, वहाँ पे भी अपनी एक छोटी सी फैमिली है, वहाँ पर हम लोग क्विजेज वगैरह करते हैं, इतने अच्छे क्वेश्चन हम डालते रहते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट जो इन्फॉर्मेशन वगैरह आती है उसको भी हम लोग वहाँ पर अपडेट कर देते हैं। आप ज्वाइन हो सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, या फिर आप NDA ki journey सर्च करके भी आ सकते हो। चलो मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। बट एक चीज़ यहाँ पे याद रखना कि आप मैथ, साइंस और इंग्लिश के बाकी के लेक्चर भी देख सकते हो, जो कि हम लोग ऑलमोस्ट कंप्लीट पे हैं, मतलब कि काफ़ी हिस्सा हम लोग कर चुके हैं। साइंस काफ़ी कर चुके हैं, इंग्लिश में वोकैब भी काफ़ी हम लोग कर चुके हैं, मैथ को हम लोग ऑनगोइंग करेंगे जल्दी, उनको भी देखने के लिए नीचे प्लेलिस्ट अभी है, आप देख सकते हो। चलो मिलते हैं फिर वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching, stay healthy, stay safe.